फिल्मेकर आदिते चोपरा की अपकमिंग फिल्म धूम 4 को लेकर फैंस में काफी ज़्यादा एक्साइटमेंट है मतादे की साल 2004 में रिलीज हुई आक्शन थ्रिलर फिल्म धूम बॉक्स ओफिस पर ब्लॉक बस्टर साबित हुई इस फिल्म के पहले पार्ट में जहां आक्टर जौन अब्राहिम ने विलन का रोल निभाया था तो वहीं दूसरे पार्ट में रितिक रोशन विलन के रोल में नजर आये थे धूम 3 की बात की जाये तो उसमें आक्टर आमर खान नी डबल रोल किया था आई विलन का रोल निभाकर सबको चौका दिया था वाईया फैंज ये जानने के लिए काफी ज्यादा एक्साइडर है कि धूम 4 में आखिर विलन का रोल कौन करने वाला है बीते कुछ रिपोर्स में ये दावा किया जा रहा है कि धूम 4 में विलन का रोल जो है वो शारुक खान कर सकते हैं लेकिन धूम 4 से जुड़ी एक बड़ी अपडेट सामने आई है चलिए आपको बताते हैं रिपोर्स के अनुसार धूम 4 के लिए मेकर्स शारुक खान के साथ साथ रनवीर कपूर को भी विलन के लिए कास्ट करने की कोशिश में जूटे हैं वहीं इस फिल्म में जहां कुछ फैंस शारुक खान तो वहीं कुछ रणवीर कपूर को विलन के रूल में देखने के लिए excited है X Twitter handle पर फैंस लगतार react कर रहे हैं कि आखिर वह कौन से स्टार को धूम 4 में विलन के रूल में देखना चाहते हैं एक यूजर ने तो ये भी लिख दिया कि यश्रास फिल्म्स प्रभास और रणवीर कपूर को धूम फ्रंचाइजी में कास्ट करने की कोशिश करें उनकी प्लानिंग करें क्योंकि ये दोनों स्टार्स पड़ते पर जब एक साथ आएंगे तो धूम मचा देंगे अब ऐसे में आपको क्या लगता है कि थूम फोर में विलिन के रोल में कौन नजर आने वाला है शारुक खान या रणवीर कपूर हमारे कॉमन बॉक्स में जरूर बताएं